हेलो एवरीवन, आज की इस लाइफस्टाइल वीडियो में हम बात करने वाले हैं most famous actor and producer and director Rakesh Roshan ji की लाइफस्टाइल एंड biography के बारे में, और जानेंगे इनसे जुड़ी कुछ ऐसी बातों को जिनको शायद आप नहीं जानते हो। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को पूरा देखना। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना। अगर आप rakesh roshan जी के फ़ैन हो तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना। इनका रियल नेम है rakesh roshan लाल नागरथ और निक नेम है गुड्डू। प्रोफेशन से एक्टर फिल्म मेकर हैं। इनका जन्म 6 सितंबर 1949 को मुंबई महाराष्ट्र इंडिया में हुआ था और 2023 के हिसाब से आज इनकी Age 74 ईयर हो चुकी है। अब इनकी फिजिकल स्टेटस के बारे में देख लेते हैं तो इनकी हाइट लगभग 5 फुट एंड 9 इंचज है। इनका आई कलर हेजल ग्रीन और ये नेशनलिटी से इंडियन है और रिलीजन से हिंदू हैं। अब इनके एजुकेशन के बारे में देख लेते हैं तो इन्होंने अपने स्कूल की पढ़ाई सैनिक स्कूल सतारा से की और साथ ही अपने कॉलेज की पढ़ाई नौबरोजी बदिया कॉलेज पुणे से की। राकेश का जन्म बरेली के एक पंजाबी फादर और दिल्ली की एक बंगाली मां से हुआ। उनके माता-पिता काम की तलाश में मुंबई आए और एक गैरेज में रहे। उनका जन्म बरसोबा में गैरेज के बगल में एक अस्तबल में हुआ। उन्होंने 16 साल की उम्र में अपने पिता को खो दिया, जिसके बाद उन्होंने पुणे में अपना फिल्म मेकिंग कोर्स छोड़ दिया। अपने परिवार के साथ रहने के लिए वापस मुंबई चले आए और बाद में एक असिस्टेंट डायरेक्टर के रूप में काम करने लगे। अब इनके कैरियर के बारे में देख लेते हैं तो राकेश जी ने अपने कैरियर की शुरुआत फिल्म डायरेक्टर हरनाम सिंह रावल की सहायता करके मूवी संघर्ष से 1968 में की। इस मूवी में दिलीप कुमार एंड संजीव कुमार थे और उनको पर मंथ लगभग 200 रुपये मिलते थे। और एज ए एक्टर इन्होंने मूवी घर घर की कहानी से डेब्यू किया था, जो कि 1970 में आई थी, जिसमें इनका कैरेक्टर सुरेश का था। उसके एक साल बाद इन्होंने लगातार 3 फिल्मों में काम किया, जिनके नाम हैं सीमा, मन मंदिर और पराया धन। और एज ए एक्टर इन्होंने काफ़ी सारी फिल्मों में काम किया है, जिनके नाम हैं आंखों आंखों में, बुनियाद, मदहोश, गूंज, आक्रमण, धनवान, हकदार, हमारी बहू, अलका, जीवनधारा, श्रीमान एंड श्रीमती, तीसरी आंख, शुभकामना, हंसते खेलते, महागुरु, जुल्म, काला सूरज, खामोश निगाहें, खून भरी मांग, खेल, अकेले हम अकेले तुम, औरत औरत औरत, कोई मिल गया एंड क्रिस। और अब इनकी अपकमिंग मूवी है क्रिस 4। 1981 में इन्होंने फिल्म क्राफ्ट नामक एक प्रोडक्शन कंपनी की स्थापना की, जिसके तहत उनकी पहली प्रोड्यूस हुई मूवी थी आपके दीवाने, जो कि 1980 में आई थी। ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर आते ही फ्लॉप रही, लेकिन उनकी अगली मूवी फिल्म कामचोर, जो 1982 में आई थी, ये मूवी आते ही हिट रही। और हम आपको बता दें, उनकी फिल्मों का टाइटल हमेशा के से शुरू होता है, क्योंकि वह इसे अपने लिए भाग्यशाली मानते हैं। और एज ए प्रोड्यूसर इन्होंने काफ़ी सारी मूवियों में काम किया, जिनके नाम है भगवान दादा, खुद गर्ज, किशन कन्हैया, किंग अंकल, करण अर्जुन, कोयला, कहो ना प्यार है, कोई मिल गया, क्रिस, क्रिस 3, काबिल एंड क्रिस 4। और एज अ डायरेक्टर इन्होंने खुदगर्ज मूवी से डेब्यू किया था, जो कि 1987 को आई थी और ये मूवी भी आते ही सुपरहिट रही थी। और उसके बाद इन्होंने काफ़ी सारी फिल्मों में एज अ डायरेक्टर काम किया। और 8 जनवरी 2019 को उनके बेटे hrithik roshan ने social media पर अपने पिता rakesh roshan के गले के कैंसर के शुरुआती स्टेज के बारे में सबको बताया था। तो हमको कमेंट करके बताना कि rakesh roshan जी आपको कैसे लगते हैं। अब इनके अवार्ड के बारे में देख लेते हैं। तो इनको डिफरेंट टाइप के अवार्ड मिले हैं। इनकी मूवी कोई मिल गया, कहो ना प्यार है, क्रिस के लिए इन अवार्डों के नाम हैं national film award, Filmfare award, IIFA award, Zee Cine award, Apsara award, Bollywood movie award. अब इनकी Family से मिल लेते हैं। इनके फादर का नाम लेट रोशनलाल नागरथ था, जो प्रोफेशन से एक म्यूजिक डायरेक्टर थे। इनकी मदर का नाम लेट ईरा रोशन था, जो कि प्रोफेशन से एक म्यूजिक डायरेक्टर थी। और एक इनके छोटे भाई भी हैं जिनका नाम राजेश रोशन है, जो कि प्रोफेशन से एक म्यूजिक डायरेक्टर हैं। इनकी वाइफ का नाम पिंकी रोशन है। इनकी मैरिज 1971 को हुई है। और एक इनके बेटा और एक बेटी भी है। इनके Son का नाम hrithik roshan, जो कि काफ़ी बड़े एक्टर हैं। इनकी बेटी का नाम सुनैना रोशन है। अब इनकी हॉबी के बारे में देख लेते हैं। तो इनको कुकिंग काफ़ी पसंद है। अब इनके फेवरेट थिंग्स देख लेते हैं। तो इनके फेवरेट एक्टर हैं आमिर खान, hrithik roshan. फेवरेट एक्ट्रेस हैं रेखा। फेवरेट डायरेक्टर हैं राज कपूर, रमेश सिप्पी।
अब इनके हाउस के बारे में देख लेते हैं कि ये रहते कहाँ पर हैं। तो ये अपनी Family के साथ 8, 9, 10 floor of E1 Palazzo 12th road Mumbai में रहते हैं। अब इनके कार कलेक्शन देख लेते हैं। तो इनको लग्जरी कार रखने का काफ़ी शौक है। इनके पास फर्स्ट कार है मर्सिडीज बेंज, सेकंड कार है ओडी की A8, third car है जैक्वार एंड फोर्थ कार है Mini Cooper and last car है रोल्स रॉयस गोस्ट। अब इनकी नेटवर्थ देख लेते हैं। तो हम आपको बता दें इनकी टोटल नेटवर्थ लगभग 300 करोड़ रुपए है। तो ये थी rakesh roshan जी की lifestyle video. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना। Thanks for watching.